प्रियस रोताओ ऐसा ही कुछ इस भजन में बताया गया है आईए सुनिएगा जरा काया कमल का फूल सेवा मेरी कौन करेगा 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 तो आईए कि कैसे एक मा अपने बहु बेटों से उमीद रखती है कि बुढ़ापे में ये मेरी सेवा करेंगे लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता बेटा अपने काव में इतना व्यस्त हो जाता है कि उसे मा बाप के पास बैठने का भी समय नहीं मिलता ओर आईए क्या लिखा है सुनिए गजरा मैं जानी से वा बेटा करेगा मैं जानी से वा बेटा करेगा बेटा तो गया परदेश से वा मेरी कौन करेगा काया का मल का फूल से वा मेरी कौन करेगा मैं जानी से वा बहू करेगी और दूसरी कली में बताया है कि वो अपनी बेटी और पोते से उमीद रखती है लेकिन कहते हैं कि बेटी तो पराया धन होता है उन्हें तो एक नेक दिन अपने घर जाना पड़ता है और पोता पोता अपनी पढ़ाई में अपने स्कूल में इतने विश्ट हो जाता है कि उसकी कोई सेवा नहीं करता और क्या लिखा है सुनिये गजरा मैं जानी से वा बेटी करेगी मैं जानी से वा बेटी करेगी ले गया जमाई गणी दूर से वा मेरी कोण करेगा काया कमल का फूल से वा मेरी कोण करेगा मैं जानी से वा पोता करेगा मैं जानी से वा पोता करेगा वो पोता गया सकूल से वा मेरी कौन करेगा काया कमल का फूल से वा मेरी कौन करेगा और तीसरी कली में वो अपने पती से उमीद रखती है लेकिन कोई किसी का नहीं है सब मतलबी संसार है और अंत में वो अपने आपको गुरू की सेवा में लगाती है जहां से उसका बेडा पार हो जाता है और क्या कह दिया सुनिये गजरा मैं जानी से वा पती करेगा मैं जानी से वा पती करेगा मतलब का भरतार से वा मेरी कोण करेगा काया कमल का फूल से वा मेरी कोण करेगा इब मैं जानी से वा गुरू की करेगा गुरू जीने ला जई पार से वा इब रोज करूंगी गुरू जीने ला जई पार से वा इब रोज करूंगी जीने ला जई जीने लाए जानी से वा जई जीने लाग जीने लाग